नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री विद्या चैनल और इस सत्र में खास हम पढ़ने वाले हैं एक कविता। कक्षा दस के विद्यार्थियों के लिए हिंदी पाठ्यक्रम में कविता का एक अपना ही अनोखा महत्व है और क्यों इसको रखा जाता है, क्या इसके बेसिकली उद्देश्य हैं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और एक मर्मस्पर्शी कविता जिनकी है, ये मैं आपसे खुद जानना चाहूँगा कि ये कौन है। चलिए उनका तारुफ कराने से पहले मैं आपके सामने दो चार लाइनें रख रहा हूँ, आपको पकड़ना है कि हम किन कवयित्री की आज कविता को पढ़ने वाले हैं। हिंदी भाषा की ये बहुत ही उज्ज्वल कवयित्री मानी जाती हैं। हिंदी साहित्य में छायावादी युग के जो चार स्तंभ थे, आपको पता होगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, सुमित्रा नंदन पंत जी और जयशंकर प्रसाद। चौथा मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि वो आपको गैस करना है। और आधुनिक हिंदी के सबसे सशक्त कवयित्रियों में से ये एक थी और इसी वजह से इनको आधुनिक मीरा के नाम से भी बुलाया जाता है। एक और क्लू आपको मैं जल्दी से दूंगा, कवि निराला, कवि और निराला जी ने इन्हें हिंदी के विशाल युग की सरस्वती भी कहा है। चलिए अब तो आपको बड़ा इजी हो गया होगा जब तक आप इसको गैस करेंगे। एक दो सूचनाएं दे देता हूँ। फ़ोन कर सकते हैं आप हमें, हमारा टेलीफोन नंबर देखिए अपने टेलीविज़न स्क्रीन पर, double eight double zero four four zero five five nine. Mail ID भी है आ, कक्षा दस के ऑफिशियल विद्यार्थियों के लिए ऑफिशियल Mail ID जो हमारे पास होता है वो है D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot in. चलिए आपको एक बहुत ही सुरीले सफ़र की तरफ मैं लेकर चल रहा हूँ और स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर अपाला भार्गवी जी, जो कि कंसल्टेंट है हिंदी राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी से। बहुत बहुत स्वागत है बालाजी आपका।
नमस्कार।
पूछ लेते हैं इनसे, आप लोगों को पता चला कुछ किन के बारे में आज हम बात करने वाले हैं? वन टू थ्री, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं मधुर मधुर दीपक जल, जो कि महादेवी वर्मा जी की एक बहुत ही खूबसूरत ये कविता है। तो चलिए सबसे पहले जो इतनी महान शख्सियत का जो हमने जिक्र किया है, तो भार्गवी जी आप ही हमें बताएं कि महादेवी जी वर्मा जी के बारे में कुछ खास बातें जो हमारे बच्चों को जो पता है वो तो हैं ही, जो नहीं मालूम है कैसे ये कारवां स्टार्ट हुआ, कविता रखने का क्या औचित्य।
आ, महादेवी वर्मा आ, मानी तो जाती है हिंदी की कवयित्री हैं।
हम्म।
कविता एक तरह से शुरू होती है, जैसा कि आपने कहा कि मीरा, तो आधुनिक युग की मीरा उनको कहा जाता है।
हम्म।
आ, हैं वो मुख्यतः संस्कृत से उनका साबका रहा, उनका लेना देना रहा। संस्कृत वो पढ़ाती थीं,
जी।
इलाहाबाद रहीं, प्रयागराज जिसे आज कहा जाता है, वहाँ के एक विश्वविद्यालय में वो रहीं। चूँकि संस्कृत और एक काव्य बहुत ही संवेदनशील थी वो, प्रकृति के प्रति उनका एक अलग नज़रिया था।
जी जी।
प्रकृति को लेकर के एक तरह से उनको कहा जा सकता है कि वो एक चिरसंगिनी की तरह, चिरसंगिनी मतलब हर हर वक्त जो साथ रहे प्रकृति के साथ।
हम्म।
तो प्रकृति के साथ जो व्यक्ति रह रहा है तो वो स्वाभाविक है कि वो काव्य की ओर, क्योंकि प्रकृति में सौंदर्य है और जो सौंदर्य का अनुभव कर सकता है वो काव्य रचना भी करता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो इस तरह से वो कविता की ओर उनका रुझान होता है और वो कविता शुरू करती हैं, लिखना शुरू करती हैं। उनके लेखन की एक जो विशेष बात है वो बात ये है कि वो कविताओं में रहस्य को खड़ा करती हैं।
बात।
रहस्य यानी दर्शन, भारतीय दर्शन शास्त्र को। चूंकि संस्कृत से जुड़ी रही तो दर्शन का, भारतीय दर्शन का उनके पास एक बहुत ही सशक्त उनके पास एक माध्यम था भारतीय दर्शन, जिसको जिसको उन्होंने अब कई तरह के बिंबों से खड़ा किया अपने, अपनी कविताओं में।
हम्म हम्म।
और इसके लिए उन्होंने सिर्फ उन्होंने दर्शन में भारतीय दर्शन का एक और विशेष जो मैं आ, उसका एक आयाम होगा वो ये है कि बौद्ध दर्शन दर्शन को भी उन्होंने उठाया।
आयाम है। हम्म हम्म।
बौद्ध दर्शन, अब जैसे ये इस पाठ का ही नाम जो हम लेते हैं, पाठ का नाम है मधुर मधुर मेरे दीपक जल। कोई सोच सकता है कि ये दिए को कोई जलने के लिए मीठे मीठे क्यों कह रहा है?
हम्म। बिल्कुल।
दिया तो जल रहा है, कोई जले और वो मधुर हो, ये कैसे संभव है?
संभव ही नहीं है।
संभव ही नहीं है। लेकिन वो यहां पर जो बात करने जा रही हैं वो दिया ठीक बौद्ध दर्शन का जो एक बहुत ही प्यारा सा सिद्धांत है, अपदीपो भव, अपने भीतर ही जलो, अपने मन के दीपक को जलाओ, अपदीपो।
हम्म। मन के दीपक के जलन की बात हो रही है। ठीक है।
तो यह बौद्ध दर्शन का सूक्त था, उसको इन्होंने आधार बना लिया। और इसी तरह इस कविता का आधार हम एक दीपक के रूप में देखते हैं, वो दीपक।
जी।
और ऐसे ही दीपक जैसे ही कई ऐसे शब्दों को महादेवी ने अपनी कविताओं में शामिल किया, जो जो दिखने में लगेगा कह रहे ये तो पूजा की बात कर रही हैं, वो वास्तव में पूजा, उनकी उनकी जो पूजा है वह कर्म है, कविता है, लेखन है। प्रकृति के साथ गुजारा गया हर एक वक्त उनके लिए पूजा है।
हम्म।
और ईश्वर की आराधना, चूंकि प्रकृति है तो प्रकृति में ही ईश्वर निहित है। हर चीज में हम कहते हैं कि वृक्ष में भी ईश्वर है, कण कण में भगवान है।
जी। कण कण में भगवान है। हम्म।
तो ये बात इनकी कविताओं से सिद्ध हो जाती है कि हर एक चीज में आप उठाएं इनकी किसी भी तरह के, ये न सिर्फ इन्होंने कविताएं की, कविताओं की रचना की, इन्होंने साहित्य की कई विधाओं को इस्तेमाल किया।
हम्म। बिल्कुल, अब आपने तजस्सुस क्रिएट कर दिया यहाँ पर। मैं समझता हूँ कि अब कविता हमें पढ़ लेनी चाहिए एक बार थोड़ा सा।
बिल्कुल।
आ, कविता के लिए हम जैसे कविता का, का पहला जो बंद है वो बंद है मधुर मधुर मेरे दीपक जल, युग युग प्रतिदिन प्रतिक्षण प्रतिपल, प्रियतम का पथ आलोकित कर।
प्रतीक्षा, क्या बात है।
इस पं, इन पंक्तियों में हम देखते हैं कि शुरुआत वो दीपक से करती है, जिस दीपक की बात हमने की।
जी।
ये दीपक है क्या, किस दिए की बात कर रही हैं? तो वो दिया है वास्तव में इनका, वो मानती हैं कि ये जो शरीर है हमारा दिए की तरह है, वो धीरे धीरे जलेगा।
हम्म। बिल्कुल।
वो जलेगा किस लिए? जलेगा और उससे जो रोशनी होगी वह उनके उस ईश्वर के मार्ग को, यानी ईश्वर तक पहुंचने के माध्यम के रूप में सामने आएगा। ये बात वो कहती हैं। तो कहते हुए उन्होंने पहली पंक्ति में कहा, जैसे इस कविता में हमने, मैंने बताया भी है कि दीपक लौकिक अस्तित्व इस देह को कहा गया है, देह के रूप में उन्होंने इसकी चर्चा की, जिसमें प्राणों की बत्ती, यानी प्राण, मनुष्य का जो प्राण है जिससे हम सांस ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, ये प्राण का प्राण है, ये इसका सबूत है।
जी। हम्म।
आ, उसके उसको उसके बत्ती की प्रेम की ज्वाला के साथ जल रही है, प्राणों की बत्ती। कवि कहता है मेरे कवि यानी कवयित्री, हम रूढ़ में कह देते हैं कवयित्री, लेकिन आम भाषा में हम कवि कह सकते हैं कि कवि कहता है कि मेरे दीपक तुम प्रेम की मिठास के साथ धीरे धीरे, तेजी से मत जलना, धीरे धीरे जलो और अनवरत जलो।
जी जी। जी जी। हौले हौले। क्या बात है।
अनवरत मतलब लगातार, निरंतर, अथक जलो।
लगातार।
जब हम पूजा करने जाते हैं तो सुनते हैं कि अखंड ज्योत जल रहा है।
हम्म हम्म।
अखंड ज्योत है क्या? वही धीरे धीरे उसका निरंतर जलना।
धीरे धीरे शनै शनै जलना।
कवयित्री महादेवी के प्रियतम, यहां जो इन पंक्तियों में प्रियतम शब्द है, ये प्रियतम कोई सोचेगा कि अरे प्रियतम कहाँ है भाई? तो प्रियतम वही परमात्मा जिसकी वो आराधना में वह दीप जलाना चाहती है, जिनकी राह को वह अपने उत्सर्ग, अब यहां उत्सर्ग शब्द का मतलब वो उसमें डेडिकेट हो जाना चाहती हैं, उसमें घुल जाना चाहती हैं, अपने को उसमें न्योछावर कर, कर देना चाहती हैं।
हम्म। चलाना चाहते हैं जी। हम्म।
ठीक जैसे आप आ, आपने कहा कि मीरा, तो मीरा के बारे में तो यही अवधारणा है कि उन्होंने वो कृष्ण में समा गई, लीन गई, लीन हो गई।
जी। लीन थी, एकदम समा गई थी, बिल्कुल।
ठीक इसी तरह महादेवी कविताओं में के माध्यम से ईश्वर में अपने को डुबो देना चाहती थी, तो वो समर्पित करना चाहती थी, इसीलिए उत्सर्ग उनके लिए ये शब्द इस्तेमाल हुआ।
समर्पित भाव है। जी। बहुत बेहतर।
वैसे ही और उत्सर्ग होंगे जब हम अपने को गलाएंगे, ठीक वैसे ही जैसे दिया धीरे धीरे उसकी बत्ती जलकर खत्म हो जाती है, तो जितनी देर वो जलती है आसपास चारों ओर प्रकाश फैल जाता है, ताकि हम और उसी प्रकाश में हम पढ़ते हैं, लिखते हैं, सारा काम करते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये जो है इस इन पंक्तियों के माध्यम से वो शुरू करती हैं।
इसके बाद दूसरा जो इसका बंद है वो क्या कहता है कि सौरभ फैला विपुल धूप बन, मृदुल मोम सा घुल रे मृदुतन, दे प्रकाश का सिंधु अपरि, अपरिमित, तेरे जीवन का अणु गलगल, पुलक पुलक मेरे दीपक जल। अब अब इसमें इन पंक्तियों में कहता है, कहती हैं कि सौरभ फैला, सौरभ यानी सुगंध, खुशबू, विपुल धूप, विपुल मतलब ढेर सारा, बहुत सारा, बहुत ही विपुल धूप बन। अब धूप क्या है? यहां धूप का मतलब श्लेष है। धूप का मतलब एक तो रोशनी और दूसरा धूप जो हम पूजा के समय जलाते हैं।
जी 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 जी।
तो यहां पर भी पूजा की एक शब्दावली प्रयोग की गई है, पहले में दीपक, दूसरे में धूप।
हम्म।
तो कहता है कि सौरभ फैला विपुल धूप बन, मृदुल मोम सा। मृदुल मोम कैसा है? तम पिघल जाने वाला।
जी जी।
वो धूप बन, हम चाहेंगे कि मेरा शरीर जो है वो धूप की तरह जलता रहे।
हम्म हम्म।
धूप की तरह जलकर क्या फैलाए? सौरभ फैलाए, चारों ओर ढेर सारी खुशबू फैला दे।
खुशबू खुशबू फैलाए।
और दूसरी दूसरी पंक्ति में कहती है कि मृदुल मोम सा घुल रे मृदुतन। मृदुतन, तन मतलब शरीर, मृदु तो शरीर तो दिखने में तो मृदु नहीं है, कठोर है, लेकिन वो मृदु क्यों कहा गया?
हम्म हम्म।
तन की उपमा मृदु से क्यों दी गई, क्यों दी गई? क्योंकि उसके लिए विशेषण दिया गया मृदु, इसलिए क्योंकि शरीर जो है नश्वर है, वो खत्म हो जाता है, वो टिकता नहीं। तो कहता है पहली पंक्तियों को जो हम करते, हमने व्याख्या जब की करना चाहते हैं तो कवयित्री चाहती है कि उनका यह तन या शरीर धूप बनकर अनवरत जलता रहे और अपना सौरभ यानी खुशबू फैलाता रहे। अनुराग या प्रेम की अग्नि में निरंतर यह काया धूप बनकर जलती हुई खुशबू बिखेरती रहे। पहली पंक्ति। दूसरी पंक्ति, जैसे कोमल मोम जलती हुई पिघलती जाती है, वैसे ही मोम रूपी यह नश्वर काया जल जल कर पिघलते हुए भी खुशबू तथा प्रकाश बिखेरती रहे। मोम जलेगा तो उसमें बत्ती होती है, वो धीरे धीरे जलकर चारों ओर रोशनी फैलाता है।
हम्म, प्रकाशमान होगा।
तो दूसरी पंक्ति से वो रोशनी दे फैलाने की बात करती हैं और पहली पंक्ति से वह खुशबू फैलाने की बात करती हैं। तीसरी पंक्ति में जब हम आते हैं, दे प्रकाश का सिंधु अपरिमित, प्रकाश का सिंधु, यहां पर सिंधु की जब हम बात करते हैं वह समुद्र के रूप में इस्तेमाल हुआ है कि जलते हुए मेरे तन तुम प्रकाश का समुद्र बन जाओ। थोड़ा मोड़ा प्रकाश मत करो, इतना प्रकाश करो कि वो समुद्र की तरह चारों ओर फैल जाए, ताकि मेरा मेरा प्रेम जो है, मेरा समर्पण जो है, मेरे प्रियतम तक आसानी से पहुंच जाए।
बिल्कुल।
उसके बाद वो कहती हैं, और भाई प्रियतम खुश होगा कि वो उसने अपने को उत्सर्ग किया है।
जी।
आप सुनते हैं कि किसी भी ईश्वर को तब तक नहीं पाया जाता जब तक आप उसको उसको ये न लग जाए कि यह भक्त मेरा सबसे अनूठा है। प्रहलाद का उदाहरण ले लीजिए, किसी का भी, आप किसी भी युग के उदाहरणों को आप देखिए। तो यहां पर यह बात वो कहती हैं। चौथा चौथा पांचवें पंक्ति में, पांचवी पंक्ति में पुलक पुलक मेरे दीपक जल। अब यहां पुलक पुलक का मतलब क्या है? पुलक पुलक का मतलब है कि खिल खिल कर, ऐसे नहीं कि ज, जल रहे हैं इसका मुझे गम है, इसका मुझे अफसोस है कि मैं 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 अपने शरीर को गला रही हूं। चाहते हुए धीरे धीरे खुशी के साथ मैं अपने शरीर को उत्सर्ग करूंगी, शरीर का उत्सर्ग करके मैं इस संसार को, इस संसार को अपने काम से प्रकाशित करूंगी। ये भी उनका भाव है इन कविताओं से के माध्यम से। इसके बाद हम आते हैं तीसरे बंद पर। इस बंद में वो कहती हैं कि सारे सारे शीतल कोमल नूतन मांग रहे हैं तुझसे ज्वालाकण। विश्व सलभ सिर धुन कहता मैं, हाय न जल पाया तुझ में मिल, सिहर सिहर मेरे दीपक जल। अब यहां इन पंक्तियों में हम देख रहे हैं कि सारे शीतल कोमल नूतन मांग रहे हैं तुझसे ज्वाला कण। अब यहां पर तुझसे किससे मांग रहे हैं? ये कव, कवयित्री कहती हैं किसके लिए कि यानी दीपक से वो मांग रहे हैं ज्वाला कण, कि दीपक तुम अपना ज्वाला, अपनी ज्वाला, अपनी रोशनी मुझे दो। अब यहां पर इस बंद में प्रेम के त्याग और उत्सर्ग से रहित संसार के लोगों के बारे में जो नई पीढ़ी है, जो प्रेम ऐसा होता है, कई बार ऐसा दिखता है कि नई पीढ़ी प्रेम से रहित दिखती है, उसको पता नहीं कि ईश्वर के प्रति प्रेम क्या है।
हम्म हम्म।
कारण भी है कि हम इतनी भागदौड़ भरी जिंदगी में हैं, इतनी भागदौड़ है हमारी जिंदगी में कि हम, हमारे पास कहाँ टाइम है कि हम अपने को उत्सर्ग करें, हम कहाँ टाइम है हमारे पास, कहाँ वक्त है कि हम बैठकर पूजा के कमरे में बैठ जाएं और अपने को ईश्वर की आराधना में लगाएं।
हम्म।
यहां पर वो कहना चाहती हैं, किसी भी हम पाठकों से भी कहना चाहती हैं कि जहां हो, जिस काम को कर रहे हो, उसमें प्रेम के साथ उस काम को करो। उसमें वे प्रेम और त्याग, त्याग चाहिए, एक छात्र के लिए भी त्याग चाहिए, वो पढ़े छात्र त्याग करेगा और उत्साह के साथ त्याग करेगा, तभी जाकर वह किसी चीज को पा सकता है।
तो इस तरीके से वो इस बात को कहना शुरू करती हैं और वही जो बात उन्होंने छात्रों के लिए, हम पाठकों के लिए कही कि तुमसे हम सब, ये सारे जो नई पीढ़ी है वो तुझसे ज्वाला, दीपक से कहती हैं कि वो तुझसे ज्वाला के कण मांग रहे हैं।
हम्म।
जगत रूपी सलभ यानी पतंगा, और वो क्यों मांग रहे हैं? क्योंकि उन्हें अब अफसोस हो रहा है। यहाँ पर शलभ शब्द का प्रयोग फतिंगे के लिए, फतिंगा यानी जो आप देखते हैं कि बत्तियों के इर्द गिर्द उड़ते हैं, तो उसी की बात वो कर रही हैं कि जैसे जल जाता है दीपक, दीपक के इर्द गिर्द तो वो कहता है ओह मैं जल तो गया लेकिन मैं पा नहीं सका तुम्हारी तरह ईश्वर को।
कीट पतंगा वाला उड़ते जो उड़ते हुए, बिल्कुल।
तो यहाँ पर लोगों को वो कहती हैं कि ये जो दीप, नई पीढ़ी वो क्या मांग रहे हैं, दीपक से ज्वाला मांग रहे हैं, उससे उतनी ताकत मांग रहे हैं, वो वो उसके उस, उससे उत्सर्ग की भावना मांगते हैं कि तुम भी मुझे वो भाव दो ताकि मैं अपने को उत्सर्ग कर सकूं, मैं उतना त्याग कर सकूं, अपने को डुबो सकूं। ये बात वो
और डॉक्टर भार्गवी जल्दी से हम लास्ट वाला जो इसका पद है वो देख लेते हैं, क्योंकि हमारे पास कुछ एक प्रश्न भी हैं, पाँच मिनट का समय बाकी है, वो भी मैं रखना चाहता हूँ।
हाँ जी हाँ, जलते नभ को देख अस, असंख्यक, स्नेहहीन नित नए कितने दीपक, जलमय सागर का उर जलता, विद्युत ले घिरता है बादल, विहस विहस मेरे दीपक जल। कविता के अंतिम बंद में कवयित्री यह देखती और दिखाती है कि आसमान में दिप दिप करते हुए तारे मानो दीपक ही हैं। ये जो कुछ भी है दिप दिप कर रहा है, यानी अचानक टिमटिमा रहा है। ये टिमटिमाना यानी यह कह रहा है, कहती हैं कि वो उसमें स्नेह की कमी है। यहां पर श्लेष अलंकार का प्रयोग किया गया है इस बंद में, इन कविताओं में इस तरह के प्रयोग हैं अलंकार का। तो यहां पर स्नेह का दो रूप में प्रयोग किया गया है, एक है प्रयोग इसका तेल के रूप में और दूसरा है प्रेम, यानी अभाव होगा तभी कोई दिया टिमटिमाने लगेगा। इसी तरह ये प्रेम नहीं है, इसीलिए हम हमारा उत्सर्ग जो है टिमटिमा रहा है, ये कहती हैं। और लास्ट की पंक्तियों में कहती हैं कि कवयित्री प्रेम की इस अग्नि को, सिर्फ ये अग्नि, वो ये मानती हैं कि ये अग्नि सिर्फ दिए में ही नहीं है, ये ये अग्नि बड़वाग्नि में यानी समुद्र में भी है। जलमय सागर का उर जलता, सागर का उर जलता है, सागर में क्या है, बड़वाग्नि बताई जाती है, वहां भी आग है। तो प्रकृति के हर कण कण में, संपूर्ण प्रकृति में यही अग्नि किसी न किसी रूप में व्याप्त है, अग्नि है। यही बात वो इन पंक्तियों के माध्यम से बताती हैं और बताती हैं कि हर कण कण में, प्रकृति के कण कण में, में ईश्वर है।
और हमें उसकी आराधना करनी चाहिए। ये ईश्वर किसी भी रूप में हमारे सामने हो सकता है।
बिल्कुल, क्या बात है, कितनी महत्वपूर्ण बातें इस कविता में कही गई हैं महाविधि महादेवी वर्मा जी के द्वारा। एक दो सवाल ये है कि इस इस कविता में आध्यात्मवादी एक दृष्टिकोण दिखाई देता है और कक्षा दस की क्लास है, रहस्यवाद आध्यात्मवाद को हम यहाँ पर जोड़कर देख रहे हैं और इस कविता के माध्यम से मन के दीपक को, मन के मन के ज्ञान को कहीं ना कहीं बौद्धिक चिंतन की जो आप बात कर रहे थे वो जोड़ा गया है, उसको उजागर करने की बात कही गई है।
जी बिल्कुल रहस्यवाद है। जी। हाँ जी। हाँ हाँ बिल्कुल, चिंतन धारा को, चिंतन धारा को। जी।
तो हम एक प्रश्न ये भी बनता है कि इसमें ऐसी कविताएँ पढ़ाने का क्या औचित्य बनता है?
हाँ।
रहस्यवाद हो गया, अध्यात्म हो गया।
इसका औचित्य यही है जो मैं बात लगा बीच बीच में मैं उदाहरण दे रही थी कि छात्रों को और छात्र ही नहीं, हम सबको जीवन में हम जहाँ हैं, जिस रूप में हैं, जो भी काम हमें दिया जाता है, अगर कोई कपड़ा बनाता है, बुनकर है, तो उस काम को लगन से करे। जैसे कि कबीर, कबीर यही काम करते हैं। जो जहाँ है, जिस रूप में है, उस काम को प्रेम और उत्सर्ग के साथ करे। तो एक छात्र पढ़ता है, पढ़ाता और शिक्षक पढ़ाता है, तो शिक्षक का पढ़ाना और छात्र का पढ़ना, ये दोनों उत्सर्ग की मांग करता है।
हम्म हम्म।
तो इस पाठ के माध्यम से रहस्य तो यही है। अब रहस्य की बात है, ईश्वर वो कविता के माध्यम से प्रियतम को पा, पाना चाहती हैं।
हम्म।
हम कविता के माध्यम से यह जानना चाहते हैं कि छात्र मन लगाकर ज्ञान अर्जित करे, और ज्ञान अर्जन का मतलब सिर्फ नौकरी पाना नहीं है।
बिल्कुल।
ज्ञान अर्जन का मतलब हुआ कि आप एक, एक सार्थक व्यक्ति बनकर उभरें, सकारात्मक समाज में सहयोग दे सके।
हम्म।
तो बस यही इसका औचित्य है।
बिल्कुल, और फिर ज्ञान
इन पा, इस पाठ को छात्रों को पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य यही है, ताकि वो जान सके कि पूजा के लिए मंदिर में ही नहीं बैठना, जहाँ है वहीं से पूजा की जा सकती है, पा सकते हैं।
बिल्कुल। ईश्वर को आप कहीं पर भी पा सकते हैं। कण-कण में भगवान की बात हुई थी और देश का भविष्य जब आप जाकर बन रहे हैं तो मन का जो दीपक अगर आप यहीं से प्रज्वलित कर लें, उस ज्ञान को आप पाने की कोशिश करें तो वो देश के विकास की मुख्य धारा में कहीं ना कहीं जाकर जुड़ेगा। जब आप उस, उस इस पर पहुँचेंगे तो शायद उस चीज़ को समझ पाएंगे।
बिल्कुल, स्टार्टअप करें या जो भी करें।
बिल्कुल, एक प्रश्न और भी मेरे जहन में था कि अभी जैसे हम बोल रहे थे कि महादेवी वर्मा जी छायावाद के चार स्तंभ स्तंभ में से कवित्री में से एक हैं, तो ये वाद आखिर क्या है?
जी। हाँ जी।
छायावाद हो गया, प्रयोगवाद?
ये वाद चार युगों में बटा हुआ है। भारतीय मतलब हिंदी साहित्य को चार युगों में हमने बांट दिया है।
हम्म।
आधुनिक युग उसमें से एक आता है। आधुनिक काल में भी छायावाद का, का एक बनाया गया कि एक युग छायावाद है।
हम्म।
इसके पहले भक्ति युग आता है जिसमें मीरा होती हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
तो इस तरह से चार युगों में उस पूरे हिंदी साहित्य को बांट करके देखा गया है।
क्या बात है, अब छायावाद को 21वीं सदी में आप ले आए और बिल्कुल महादेवी वर्मा जी ने भी बहुत ही निश्चित रूप से, और उनका ये अथक प्रयास था, चूँकि इस कविता की बात नहीं है, उन्होंने सिर्फ कविताएं लिखी हैं और कुछ भी लिखा हुआ है, संस्मरण भी उनके बहुत
<laughs> ऐसा नहीं है, हर वक्त छायावाद है। नहीं, कविताओं के अलावा उन्होंने रेखा चित्र कहे, कक्षा छह, सात, आठ, नौ, आप इसमें उनकी कई लिखी हुई, जैसे गिल्लू पढ़ा आपने, फिर आप, आप पढ़ते हैं ऐसे कई पाठ हैं जिसमें रेखा चित्र के माध्यम से उन्होंने, और रेखा चित्र उनकी एक, उसमें एक बहुत ही सशक्त माध्यम उसको बनाया उन्होंने।
गिल्लू, यस। हम्म।
और एक और मैं बात बताना चाहती हूँ कि महादेवी ने सिर्फ रेखा चित्र और कविताओं के माध्यम से एक नारीवाद को भी उन्होंने सामने रखा है।
इसमें तो खैर कोई संदेह होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मूल रूप से स्वयं भी वो नारी हैं, तो ये पुट तो डेफिनेटली आना ही था। लेकिन यस, चूँकि मन के दीपक को जलाने की बात हो रही थी, ज्ञान की बात हो रही थी, चिंतन की बात हो, हो रही थी, और इक्कीसवीं सदी में इन सारी चीज़ों का मूल अभी भी विद्यमान है, ये एक बहुत अच्छी बात है। इससे हमें सबको सीख लेने की ज़रूरत है। डॉक्टर भार्गवी, आप स्टूडियो आई, महादेवी जी की इतनी खूबसूरत रचना आपने हमें सुनाई, हमारे बच्चों को इनलाइटन किया, ज्ञान दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आप सबका भी आभार।
आगे है मैथमेटिक्स कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए, जहां पर आप सीखेंगे लाइंस एंड एंगल्स चैप्टर फाइव। छोटे से ब्रेक के बाद बने रहिए मेरे साथ।